तो आज की दोस्तों इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं Fairdesk copy trading के बारे में। फेयरडेस्क में आप कॉपी ट्रेडिंग किस तरह से कर सकते हो इसके ऊपर यहाँ पे बात करेंगे। तो कॉपी ट्रेड्स पे अगर आप हमारे ट्रेड्स को देखोगे तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे बन रही है। सिंपल मैं यहाँ पर आपको हिस्ट्री अगर यहाँ पे दिखाऊँ तो आप देख सकते हो, टेलीग्राम पे भी मैंने शेयर किया है। एक सौ उन्नीस डॉलर इक्यावन डॉलर का आज का हमारे यहाँ पे प्रॉफिट है। इससे पहले भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट बना चुका हूँ, तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हो। तो काफ़ी अच्छा फेयरडेस्क में प्रॉफिट यहाँ पे चल रही है। आप भी चाहो तो हमारे ट्रेड्स को कॉपी कर सकते हो। एक बड़ा लॉस भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, जैसा कि ट्रेडिंग है और लॉस एंड प्रॉफिट ट्रेडिंग की पार्ट होती है, तो यहाँ पर लॉस प्रॉफिट दोनों होता है। बट यहाँ पर अगर हम बात करें तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे बन रही है, तो आप चाहो तो कॉपी कर सकते हो। इजीली वे में किस तरह से आप कॉपी करोगे इसके ऊपर यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो कॉपी करने का प्रोसेस अगर हम यहाँ पे बात करें तो सिंपल आपको कॉपी ट्रेड्स पे यहाँ पे चलाना है। यहाँ पे देख सकते हो कॉपी ट्रेड्स का ऑप्शन आपके पास होगा। सबसे पहले फेयरडेस्क में अकाउंट क्रिएट करनी है, तो इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी, उसमें क्लिक करके अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। वहाँ पर हमारा कॉपी ट्रेडिंग का परफॉर्मेंस आईडी भी है, उसे भी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। कॉपी ट्रेड में आने के बाद पे आने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है Crypto Fx, तो ये हमारा आईडी है। सिंपल इसे आपको यहाँ पे सर्च करना है, जो अभी यहाँ पे आ, मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। अब आप देख सकते हो यहाँ पे कॉपी ट्रेडिंग यहाँ पर शो हो रही है। फाइव लोग मुझे ऑलरेडी कॉपी करके रखे हैं, तो आप भी यहाँ पर कॉपी कर सकते हो। कॉपी के इस ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। मिनिमम मिनिमम आपके पास 20 से 30 डॉलर आपके पास होना चाहिए और टेन एक्स का ये लेवरेज सिलेक्टेड है, तो इसे आपको कुछ नहीं करना है। सपोज आपके पास पचास डॉलर है तो आपको इस हिसाब से आप यहाँ पे फिक्स्ड वैल्यू इन्वेस्टमेंट फिफ्टी यूएसडी, तो आप पचास डॉलर से आप कॉपी कर सकते हो। टीपी एंड एसएल आप अपना यहाँ पर सेट करके रख सकते हो, कितना तक आपको टीपी चाहिए, कितनी तक आपको यहाँ पर एसएल चाहिए। अगर आप चाहते हो कि लगभग आप पंद्रह बीस परसेंट का ही एसएल यहाँ पे रखो, तो पंद्रह यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। मतलब पंद्रह परसेंट जैसे ही आपके अमाउंट से आपके प्रिंसिपल से डिडक्ट होती है, पंद्रह परसेंट का लॉस होता है, तो ट्रेड्स ऑटोमेटिक क्लोज हो जाएंगे। तो फिफ्टीन परसेंट का आप एसएल यहाँ पे लगा सकते हो। अगर आप टीपी लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, बीस परसेंट का टीपी भी आप लगा सकते हो, बट I don't think कि टीपी लगाने की ज़रूरत है। जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है एसएल, तो एसएल आप यहाँ पे लगा सकते हो। तो इस तरह से अगर आप मेरे ट्रेड्स को कॉपी करना चाहो या फिर किसी भी ट्रेड्स को कॉपी करना चाहो तो इस तरह से आप यहाँ पे चूज कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर डिपॉजिट करनी पड़ेगी, तो एसेट के इस ऑप्शन पे जाके आपको डिपॉजिट का एक ऑप्शन दिखेगा, सिंपल इसमें क्लिक करके बैप ट्वेंटी या टी आर सी ट्वेंटी को आप चूज करके यहाँ पे बीस पचास डॉलर जितना से भी आप कॉपी करना चाहते हो सिलेक्ट कर सकते हो।
बाकी आप बीटीसी का थोड़ा सा चार्ट यहाँ पे देख सकते हो, बीटीसी थोड़ा सा वेरिस हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है और ऑलरेडी कई टाइम से यहाँ पर पंप हो रहे हैं, तो इस कारण से थोड़ा सा रिट्रेसमेंट लेना यहाँ पे ज़रूरी है। तो एक रिट्रेसमेंट यहाँ पे चल रही है और मे बी कि ये जो रिट्रेसमेंट यहाँ पे होगी वो ऑलमोस्ट यहाँ पे छब्बीस हज़ार नौ सौ डॉलर तक भी हो सकती है। तो थोड़ा सा अभी आप बाई मत लो, अभी थोड़ा सा वेट कर लो। अगर ये थोड़ा सा पंप होती है और अगर ये लगभग यहाँ पे इस एरिया को ब्रेक करती है जो कि बनती है अट्ठाईस हज़ार तीन सौ डॉलर के एरिया को, तो फिर यहाँ पे चांसेस बनेगा कि यहाँ से पंप करे। बट अभी थोड़ा सा यहाँ पे रिस्की बनता है, तो थोड़ा सा आपको वेट करनी चाहिए। लगभग अच्छी जो बाइंग जोन है वो छब्बीस हज़ार नौ सौ डॉलर पे है, तो वहाँ पे चाहो तो आप बाई कर सकते हो। बट बेटर कि आप स्टॉप लॉस के साथ ही यहाँ पे बाई करना, मार्केट वोलाटाइल है तो थोड़ा सा अप डाउन हो सकता है। ट्रेड्स को कॉपी करने के लिए जो प्रोसेस मैंने बताया है उस, उसके थ्रू भी आप यहाँ पे कॉपी कर सकते हो। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मिलता है अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तो गुड बाय, जय हिंद।